आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। फिर से चाइना की बात करते हैं। Zhou Enlai, देखिए इनके बारे में बहुत चर्चा हो रही है और जब से भारत और चाइना के बीच में एलएसी पे टेंशन्स हैं तब से तो और ज़्यादा, तो मुझे रिक्वेस्ट भी आई थी, तो आज मैं Zhou Enlai की बायोग्राफी रिव्यू करूंगा। कौन है ये? प्रीमियर थे चाइना के, मतलब प्राइम मिनिस्टर। वहां पे प्राइम मिनिस्टर नहीं होता है, वहां पे प्रीमियर बोला जाता है, ठीक है। तो उन्नीस सौ चौवन से लेकर उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर तक, 74, अपनी जब तक ये मरे नहीं तब तक ये चाइना के प्रधानमंत्री रहे और फॉरेन मिनिस्टर भी थे। 1958 तक ये फॉरेन मिनिस्टर भी थे चाइना के, लेकिन एक बहुत बड़े डिप्लोमेट थे। तो भारत के साथ क्या रिलेशन थे? जवाहरलाल नेहरू को कैसे इसने धोखा दिया? जवाहरलाल नेहरू के पीछे पीछे घूम रहे थे। जब इंडोनेशिया में कॉन्फ्रेंस हुई थी ना, बांडुंग कॉन्फ्रेंस, तो Zhou Enlai पीछे पीछे घूम रहे थे जवाहरलाल नेहरू के। जवाहरलाल नेहरू ने इनको सबसे इंट्रोड्यूस कराया। जवाहरलाल नेहरू तो को लगा कि हमारा छोटा भाई है, लेकिन Zhou Enlai ने ऐसा धोखा दिया कि फिर सबने देखा। वैसे आपको एक बात बता दूं, अभी रिपोर्ट्स ये सामने आई हैं, रिसर्च हुई है बाकायदा, तो ये सब कुछ डॉक्यूमेंटेड है। आपको पता ही है मैं अपने मन से कुछ नहीं बोलता, एवरीथिंग इज डॉक्यूमेंटेड। तो अब ये सामने आया है कि Zhou Enlai ने एक ऑफर दिया था भारत को। Zhou Enlai का ये ऑफर था क्योंकि ब-, देखिए एलएसी का अभी कोई डिमार्केशन नहीं है और सबसे बड़ी यही प्रॉब्लम है, तभी आप देख रहे हैं चाइना का स्टांस कितना ज्यादा एग्रेसिव है, ठीक है। तो अब क्योंकि एलएसी का कोई डिमार्केशन है नहीं, तो उस समय नाइनटीन सिक्सटीज में, 1959 में Zhou Enlai ने बोला था एक काम करते हैं, आप हमारी मांगे मान लो और हम सारे बॉर्डर डिस्प्यूट को सुलझा लेंगे, एलएसी प्रॉपर हम रिकॉग्नाइज कर लेंगे, ठीक है, जो आप लाइन बता रहे हैं मैकमोहन, हम उसको रिकॉग्नाइज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वो ऑफर क्या था? Zhou Enlai कह रहे थे कि हमको अक्साई चिन दे दो, अक्साई चिन एरिया पे हमारा कब्जा है, ये हमको दे दो, हम सब रिकॉग्नाइज कर लेंगे। तो जवाहरलाल नेहरू ने इसको मना कर दिया। उन्होंने बोला कि अगर मैं ये करूंगा तो मैं भारत का प्रधानमंत्री कैसे कहला पाऊंगा। और ये बहुत बड़ी वजह बनी 1962 के वॉर की। और जवाहरलाल नेहरू इतने ज्यादा दुखी थे इस धोखे से कि 1964, ये तो एक ये नेचुरल डेथ नहीं थी, ये बहुत बार सामने भी आया है, ये अकस्मात मृत्यु थी। इतने ज्यादा दुखी थे कि जवाहरलाल नेहरू 1964 में उनकी डेथ हो गई। तो हम देखेंगे Zhou Enlai की कहानी, चाइना के बारे में भी जानेंगे और कहां से ये आया था, ठीक है। बहुत कुछ इस, इसने भी झेला था, अनस्टेबिलिटी चाइना में बहुत ज्यादा थी, तो सारी चीजें देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिरन्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगह पर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप इसको StudyIQ के ऐप से बुक कर सकते हैं। साथ ही साथ ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। तो अगर हम Zhou Enlai की बात करें तो इसका जन्म हुआ था अठारह सौ अट्ठानवे में, ठीक है।
अब ये जाओ फैमिली है इनकी बहुत बड़ी, जाओ फैमिली जो उस समय चिंग डायनेस्टी थी, क्यू आई एन जी, ठीक है। तो चिंग डायनेस्टी के लिए इनकी फैमिली काम करती थी, इनके पिताजी भी चिंग डायनेस्टी यानी कि सरकार में ही काम करते थे, ठीक है। पहले क्लर्क थे, इनकी फैमिली जो ग्रेट ग्रैंडफादर्स थे, पहले बहुत छोटी पोजीशन दी गई थी, लेकिन धीमे धीमे बड़ी पोजीशन दी जाने लगी। अब इनके पिताजी जो थे जू यिनेंग, ये एक फैमिली मैन नहीं थे, Zhou Enlai खुद बोलते हैं। इनके पिताजी जो थे जू यिनेंग, ये बहुत ये डिसिप्लिन्ड थे, सब कुछ बढ़िया, लेकिन इनमें लीडरशिप की कमी थी, वीक इनको कंसिडर किया जाता था, डिटर्मिन्ड नहीं थे, प्लस अक्सर हमको छोड़ के चले जाते थे, बाहर ही रहते थे और फैमिली को सपोर्ट नहीं कर पाते थे। तो Zhou Enlai के हिसाब से इनके पिताजी एक अच्छे पिताजी नहीं थे, जैसे होते हैं ना अक्सर जो पिताजी अपने बच्चों के लिए बहुत करते हैं, वो नहीं थे। Zhou Enlai को इनके पिताजी के छोटे भाई ने एडॉप्ट किया था, जाओ यिगेन, ठीक है। लेकिन जाओ यिगेन की बहुत जल्दी, बहुत जल्दी देहांत हो गया कि इनको टीबी था। तो यिगेन की जो विधवा थी, जो विडो थी, उन्होंने Zhou Enlai के एक तरीके से पाला पोसा, Zhou Enlai को बहुत ज्यादा प्यार दिया और 10 साल तक, 10 साल तक Zhou Enlai का, Zhou Enlai का जो पालन पोषण था वो इनके छोटे भाई की बीवी ने किया और जाओ से बहुत प्यार करती थी, बहुत सारी कहानियां बताई Zhou Enlai को। और ये जो होम ट्यूशन था, 10 साल तक ये घर में ही पढ़े थे, बाहर नहीं गए, स्कूल में पढ़ने नहीं गए, ठीक है। ये जो होम ट्यूशन था ये कमाल साबित हुआ Zhou Enlai के लिए, क्योंकि यहां से इनकी पढ़ने की इच्छा डेवलप होती गई, पढ़ने की हैबिट पड़ती गई। जैसा आप बच्चे को ढालेंगे बचपन में, जैसा आप उसको जैसी आदतें लगाएंगे वैसे ही वो आगे होगा। तो Zhou Enlai की पढ़ने की आदत पड़ गई थी और इनकी एडॉप्टिव मदर ने ये पढ़ने की आदत डाली थी। खूब कहानियां सुनाई जाती, सुनाती थी। जैसे पहले होता था ना कि जो हमारी नानी है, दादी है, जब हम छोटे होते थे हमको कहानियां सुनाती थी, वैसे ही Zhou Enlai की एडॉप्टिव मदर जो है वो इनको कहानियां सुनाती थी और बड़ा क्यूरियस रहते थे Zhou Enlai. अब प्रॉब्लम ये भी थी ना कि ये चाइना का जो समय है, भैया देखो इनका जन्म कब हुआ है, अठारह सौ अट्ठानवे में, ठीक है, 1898 में इनका जन्म हुआ। अब जब इनका जन्म हुआ बॉक्सर रेवोल्यूशन से कुछ ही साल पहले, समझ रहे हो, 1800 से लेकर 1900 चाइना को ह्यूमिलिएट किया गया। ये ह्यूमिलिएटिंग पीरियड बोला जाता है। जापान ने अठारह सौ चौरानवे में चाइना को फर्स्ट साइनो जापानीज वॉर हरा दिया। दो ओपियम वॉर लड़ चुका था ब्रिटिश से। बताइए, चाइना को नशे की हालत डाल दी थी, नशे का आदी बना दिया था ब्रिटिश ने, अफीम बेचा जाता था और जब चाइना अपोज करता था तो ब्रिटेन अटैक कर देता था और हरा देता था चाइना को। फिर चाइना अपोज करता था, फिर ब्रिटेन अटैक करता था। हम यही करेंगे, जो करना है कर लो, ये ब्रिटेन का एटीट्यूड। तो चाइना ने जितने वॉर लड़े सब हारे।
तो इससे लोगों में लोग परेशान हो गए थे कि हो क्या रहा है हमारे साथ। और फिर बॉक्सर रेवोल्यूशन हुआ कुछ ही साल बाद 1899, और जैसे ही बॉक्सर रेवोल्यूशन हुआ इसको पूरी तरीके से क्रश कर दिया गया। जापान की इसमें सबसे ज्यादा आर्मी थी, जापानियों ने तो चाइना पे बहुत ज्यादा जुल्म ढाए। हालांकि जापान का भी इतिहास, वहां पे मेजी रेस्टोरेशन हुआ। देखिए जापान और चाइना, ये इन सब पे मैंने बहुत सारे लेक्चर्स लिए हैं, तो आप देख लीजिएगा। ज्यादा मैं बैकग्राउंड में नहीं जाऊंगा वरना फिर वो अलग ही लेक्चर हो जाएगा, ठीक है। ये कई बार मैं बोलता हूं ज्यादा बैकग्राउंड में नहीं जाऊंगा क्योंकि दोस्तों मैं अक्सर कभी-कभी भटक जाता हूं टॉपिक से, तो इसीलिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें। तो Zhou Enlai जब नौ या नौ साल के थे, ठीक है, तब इनकी माताजी का देहांत हो गया। और जब 10 साल के थे, अपनी एडॉप्टिव मदर से बहुत ज्यादा क्लोज थे, उनका भी देहांत हो गया। समझ गए? तो खाली इनके पिताजी बचे जो कि बाहर काम करते थे। अब उसके बाद इन्होंने स्कूल अटेंड किया। शुरुआत में इन्होंने डोंगन मॉडल एकेडमी अटेंड की, लेकिन बाद में इन्होंने नैनकाई स्कूल, जो उस समय का सबसे बेहतरीन स्कूल था, वो अटेंड किया। और स्कूल में जब ये गए तब इनकी काबिलियत सामने आई। वहां पे इन्होंने बहुत सारी डिबेट्स में हिस्सा लिया। देखिए 1910 का वक्त है ये, ध्यान रखिएगा, 1910 का वक्त। 1910 का वक्त क्या है? अब देखिए चिंग डायनेस्टी को यहां पे क्या हो रहा है पैरेलली, आप समझिए, जिन्होंने मेरे लेक्चर्स फॉलो किए होंगे, सन यात सेन की बायोग्राफी, जिनाई रेवोल्यूशन, वो समझ रहे होंगे अभी क्या हो रहा है चाइना में। क्या हो रहा है चाइना में? इधर तो Zhou Enlai स्कूल में पढ़ाई ले रहे हैं, पढ़ रहे हैं, लेकिन पैरेलली चाइना में रेवोल्यूशन होने वाला है। चाइनीज अब परेशान हो गए हैं, सन यात सेन परेशान हो गए हैं, और जिन्हाई रेवोल्यूशन होगा 1912 में, 2 साल बाद, और मोनार्की को खत्म किया जाएगा और सन यात सेन अपनी पार्टी बनाएंगे। सन यात सेन की बायोग्राफी मैंने कवर की है, ठीक है। सन यात सेन जिनको फादर ऑफ एक तरीके से आप चाइना कह सकते हैं, ठीक है, तो सन यात सेन अपनी पार्टी बनाएंगे केएमटी, और सन यात सेन के 3 प्रिंसिपल, अब बताइए कौन कौन से? सबसे पहला डेमोक्रेसी लेके आओ, डेमोक्रेसी वो भी चाइना में उस समय, लेकिन ये विजन था 1912 में। दूसरा सोशलिज्म, समझ रहे हैं, और तीसरा नेशनलिज्म। तो ये 3 प्रिंसिपल थे सन यात सेन के। Zhou Enlai इधर यहां पे स्कूल अटेंड कर रहे हैं, स्कूल में अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं, साइंस सीख रहे हैं, मैथ सीख रहे हैं, फिलोसफी सीख रहे हैं, सब कुछ सीख रहे हैं। चाइना देखिए, अगर चाइना का इतिहास देखें, इनकी अर्ली हिस्ट्री देखें, अगर पुरानी हिस्ट्री देखें, तो ये बड़े मतलब बड़े इंटेलेक्चुअल्स माने जाते थे। यहां पे 6 स्कूल्स ऑफ फिलोसफी निकली। कॉन्फ्यूशियस पे मेरा लेक्चर देखिएगा, वो इतना लंबा चौड़ा सिलेबस होता था कि जो उसको पढ़ लेता था वो अपने में ही बहुत महान हो जाता था। चाइना अपने इतिहास को लेके बड़ा ही प्राउड फील करता है, वो अपने इतिहास को लेके बड़ा महान बताता है कि हमारा तो इतिहास इतना बेहतरीन था, हम इतनी बड़ी सिविलाइजेशन थे। तो चाइना को इस बात का भी बहुत ज्यादा गर्व है।
और भले ही माओ जेडोंग कुछ भी कहे क्योंकि कॉन्फ्यूशियस नहीं है, कॉन्फ्यूशियनिज्म नहीं है, हम इससे आगे आ चुके हैं। मतलब जब भी उन्होंने बोला, माओ जेडोंग जब आए तो उन्होंने कॉन्फ्यूशियस को बिल्कुल साइड में रख दिया। लेकिन अगर आप अभी देखें तो चाइना में, चाइना के जो लोग हैं, कॉन्फ्यूशियस की आत्मा उनमें बसी है, वो फॉलो करते हैं, तभी तो वो अपनी सरकार को झेल रहे हैं। आप, आपको एक चेहरा दिखता है, मैं बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, आप जरा सोचिएगा, आपको चाइना का एक चेहरा दिखता है, कौन सा चेहरा दिखता है? उनकी सरकार का। सरकार उनके लोग नहीं है, समझ रहे हैं? चाइना से सिक्स स्कूल ऑफ फिलोसफी निकली जिसमें शांति का पाठ पढ़ाया गया। तो चाइना की अगर बात करें तो भले ही उनकी सरकार बड़ी एग्रेसिव है, उनके लोग इतने एग्रेसिव नहीं है, तभी तो वो अपनी सरकार को झेल रहे हैं ना। चाइना के लोगों को कोई राइट्स है ही नहीं, कोई फ्रीडम है ही नहीं, कुछ नहीं है, लेकिन तब भी वो अपनी सरकार को झेल रहे हैं। ठीक है, तो ये रिफ्लेक्ट करता है, ये मैं इस पर एक आर्टिकल पढ़ रहा था, ये रिफ्लेक्ट करता है कि चाइना से कॉन्फ्यूशियस कभी गए ही नहीं और कभी जाएंगे भी नहीं। वरना तो अगर रशिया जैसा होता ना तो अभी तक रिवोल्ट हो जाता वहां पे। ठीक है, तो टॉलरेंस वहां पे भी बहुत ज्यादा है। खाली भारत को ही आप टॉलरेंट कंट्री नहीं बोलेंगे, हम भी बहुत टॉलरेंट है क्योंकि हमारा कल्चर ही वैसा रहा है। ठीक है, और वो भी चलिए अब हम Zhou Enlai पे वापस आते हैं। ये मैंने थोड़ा सोचा आपको इंसाइट दे दूं, आप इस पे सर्च करिएगा, आपको बहुत अच्छे अच्छे आर्टिकल्स मिलेंगे। ठीक है, तो Zhou Enlai की बात करें तो ये अभी स्कूल में क्या कर रहे हैं, स्कूल में पूरी तरीके से एक्टिव है और इन्होंने अब अपनी काबिलियत को पहचाना। एक्टिंग बहुत बढ़िया करते थे, ड्रामाज में पार्ट लेते थे ये। ठीक है, 1917 आते आते one of the best student थे जब ये अपने स्कूल से बाहर निकले। समझ रहे हैं, जब ग्रेजुएट हुए तो one of the best student थे। इनको बहुत ज्यादा रिकॉग्निशन मिला कि कमाल का है ये, कमाल का बोलता है, स्पीचेस बहुत बढ़िया देता है, क्योंकि ये बचपन से ही पढ़ते आ रहे थे। और जो इंसान पढ़ता है, देखिए पढ़ना सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इस दुनिया में जितने बड़े-बड़े लीडर्स हुए हैं उन सबकी एक कॉमन बात, पढ़ाई। क्योंकि दुनिया ज्ञानियों को फॉलो करती है। ठीक है, अगर आपके पास ज्ञान है तभी लोग आपको फॉलो करेंगे, तभी लोग आपकी बात मानेंगे, वरना नहीं मानेंगे। तो पढ़ाई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। You have to be an intellectual, समझ रहे हैं? और पढ़ाई सिर्फ पढ़ने के लिए, एग्जाम निकालने के लिए नहीं, आपके ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, चलिए हम इस पर बात नहीं करते हैं, फिर से हम जाओ पे वापस आते हैं। तो Zhou Enlai की बात करें तो Zhou Enlai फिर जापान चले गए। जब अपने स्कूल से बाहर आए तो बाद जापान चले गए। अब जापान उस समय मैंने बताया कि काफी ताकतवर था और जापान चले गए। तो जापान गए, वहां पे काफी टाइम बिताया, लेकिन जापान के कल्चर से बहुत ही जल्दी तंग आ गए। बोला कि ये कल्चर बेकार है। और उसके बाद जब चाइना वापस आए दो साल बाद, तब Zhou Enlai ने यह पाया सबसे बेहतरीन चीज यही है कि चाइना में ही रहो और चाइना को महान बनाओ। यहां पे ये मार्क्सिज्म पढ़ने लगे, मार्क्स के करीब आ गए, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट। जापान के कल्चर से तंग आ गए, फिर यूरोप गए, यूरोप के कल्चर से तंग आ गए, अल्टीमेटली आया चाइना। ये समझ रहे हैं, जो राष्ट्रवाद की भावना है वो Zhou Enlai में भर गई। अब इधर चाइना में क्या हो रहा था, चाइना में फिर से देखिए, मैं पैरेलली आपको एक एक चीज इसलिए बताता चलता हूं ताकि आपको सब कुछ समझ में आ जाए। 1912 में तो रेवोल्यूशन आ गया, लेकिन चाइना अगर देखिए, मैं मैप बहुत खराब बनाऊंगा, ये है इस तरीके का चाइना का मैप है यार, प्लीज माफ कर देना, ठीक है। ये है साउथ, ये है नॉर्थ। देखो था क्या कि जिसके पास मिलिट्री का कंट्रोल होता है वही बेटा सर्वे सर्वा, ठीक है। अक्सर मुझसे पूछते हैं कि सर तख्ता पलट कैसे होता है, मिलिट्री, मिलिट्री पावर आ गई, मिलिट्री अगर आपको साथ दे दे तो आप किसी भी सरकार का तख्ता पलट कर सकते हैं, ठीक है। नॉर्थ में क्या था, मिलिट्री जो थी वो युआन शिकाई के पास थी, ठीक है। युआन शिकाई के पास मिलिट्री थी, उनके पास ताकत थी, सन यात सेन के पास भी ताकत थी, लेकिन उसके बाद मिलिट्री का इतना सपोर्ट नहीं था। सन यात सेन ने अपने सपनों को साइड में रखा। सन यात सेन चाइना को बहुत महान बनाना चाहते थे दोबारा से। सन यात सेन ने युआन शिकाई को बोला, मैं अपने सपनों को साइड में रख रहा हूं, तुम चाइना को महान बनाओ, तुम चाइना पे रूल करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। युआन शिकाई मान गए। नॉर्दर्न चाइना, चाइना जो सबसे इंपॉर्टेंट है, बीजिंग से युआन शिकाई का रूल चलता था, और इधर इधर साउथ मतलब सदर्न चाइना से, इधर बहुत बड़ा एरिया तो नहीं था, लेकिन सदर्न चाइना से कौन रूल करते थे? सन यात सेन। समझ गए, अपनी कुओमिंटांग पार्टी। लेकिन धीमे धीमे युआन शिकाई के पास पूरा चाइना आ गया। क्यों? क्योंकि युआन शिकाई हो गए डिक्टेटर, एम्परर बन गए। तो सन यात सेन ने जिस सपने के लिए अपना सपना छोड़ दिया था वो तो युआन शिकाई ने तोड़ दिया। युआन शिकाई तो बन गए एम्परर, सन यात सेन का मूड खराब। उसके बाद जब युआन शिकाई का देहांत हुआ तो उन्नीस सौ नाइनटीन ट्वेंटी एट तक, ये सब कुछ 1914 से शुरू हुआ था, 1914 से लेकर 1928 तक चाइना जो है वो छोटे छोटे पार्ट्स में बट गया, जिसको कौन रूल करते थे? वॉरलॉर्ड्स। समझ रहे हैं? तो ये वॉरलॉर्ड पीरियड था। अब यहां पे मूड खराब हुआ सन यात सेन का, और Zhou Enlai में भी यह भावना जग रही है, समझ रहे हैं, Zhou Enlai में भी यह भावना जग रही है। Zhou Enlai इस इधर रशियन रेवोल्यूशन आ गया था 1917 में, तो Zhou Enlai रशियन रेवोल्यूशन से बहुत ज्यादा प्रभावित थे, और उसके बाद Zhou Enlai पॉलिटिक्स में भी बहुत ज्यादा एक्टिव हो गए। बाकायदा इन्होंने अपनी सोसाइटी बना दी, अवेकनिंग सोसाइटी। कुछ मैगजीन्स को, कुछ पेपर्स को ये एडिट करने लगे, रिव्यू करने लगे, एडिटर हो गए ये तियानजिन स्टूडेंट यूनियन के, तो इनको रिकॉग्निशन मिलने लगा। समझ गए? अब हम ये देखते हैं यहां पे तीन लीडर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सन यात सेन की मृत्यु हो गई, अल्टीमेटली केएमटी की सत्ता जो आई वो आई चियांग काइशेक के पास, जिनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, ठीक है। एक चियांग काइशेक, एक माओ जेडोंग, और एक zhou Enlai, ठीक है। ये तीन लोग बहुत, zhou Enlai की तो चलिए हम बायोग्राफी रिव्यू कर रहे हैं, लेकिन चियांग काइशेक और माओ जेडोंग बहुत इंपॉर्टेंट है। 1922 आते आते कम्युनिस्ट पार्टी चाइना में बन गई। देखिए कम्युनिस्ट और पहले जो था केएमटी, दो पार्टी थी, ठीक है, दो लीडर्स थे। चाइना में केएमटी जो थी कम्युनिस्ट पार्टी, कुओमिंटांग पार्टी जो कि सन यात सेन ने बनाई थी, उसके पास ताकत ज्यादा थी। कम्युनिस्ट पार्टी तो अभी नई नई बनी थी, समझ गए। तो अब हम ये देखते हैं कि शुरुआत में तो कम्युनिस्ट और केएमटी ने साथ में मिलकर काम किया, लेकिन धीमे धीमे दोनों में स्प्लिट हो गया 1927 आते आते। वो कहानी मैंने ऑलरेडी समझाई हुई है, आप देख लीजिएगा, उसका लेक्चर अवेलेबल है। अब हम ये देखते हैं कि Zhou Enlai पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा एक्टिव थे। Zhou Enlai पॉलिटिक्स में एक्टिव थे तो सरकार के खिलाफ कई बार प्रदर्शन करते थे, कई बार जो वॉर लॉर्ड्स है उसके खिलाफ प्रदर्शन करते थे। इससे होता क्या था कि Zhou Enlai को कई बार अरेस्ट भी किया गया, एक बार दो महीने के लिए इनको जेल में डाल दिया गया। जैसे ही बाहर आए तुरंत Zhou Enlai चले गए यूरोप। Zhou Enlai को पैसे की हमेशा कमी रही, ठीक है, फैमिली के पास इनका पैसा नहीं था तो स्कॉलरशिप पे ही डिपेंड रहते थे, लेकिन स्टूडेंट बहुत अच्छे थे। तो Zhou Enlai चले गए यूरोप, वहां पे पढ़ाई करने, ठीक है। उसके बाद 1920 में इन्होंने शंघाई को छोड़ दिया, यूरोप गए। लेकिन फिर जब चाइना में राष्ट्रवाद की भावना उठने लगी, सन यात सेन छोड़ के चले गए, चियांग काइशेक आ गए, माओ जेडोंग आ गए, तो Zhou Enlai को वापस बुलाया गया। चाइना के यूनिफिकेशन के लिए तुम्हारी जरूरत है, समझ रहे हैं? यूनिफिकेशन इन द सेंस की हाँ चाइना की यूनिफिकेशन ही बोलेंगे क्योंकि चाइना समय बट गया था, ठीक है। और कम्युनिस्ट पार्टी के मेंबर भी हो गए Zhou Enlai, ठीक। अब 1924 में चाइना जो, Zhou Enlai जो है वो चाइना वापस आए और उसके बाद इन्होंने वाम्पुआ मिलिट्री एकेडमी को ज्वाइन किया। ये जो 1924 का जो साल था वो Zhou Enlai के लिए बहुत ही बेहतरीन था, क्योंकि रैंक इनकी बढ़ी और इनका दबदबा भी बढ़ा। मिलिट्री एकेडमी का इनके पास कंट्रोल आ गया है, तो आप खुद ही समझिए। अब इधर क्या हो रहा है, पैरेलली, फिर से पैरेलली पैरेलली ये चल रहा है कि चियांग काइशेक और कम्युनिस्ट पार्टी, मतलब केएमटी और कम्युनिस्ट पार्टी साथ में मिलकर काम कर रहे हैं। लेकिन चियांग काइशेक नफरत करते थे कम्युनिस्टों से, वो मौका ढूंढ रहे थे कि एक मौका मिले और सबको एक, एक बार में सबको साफ कर दूं। तो चियांग काइशेक ने दोस्ती क्यों की? सोवियत की वजह से। सोवियत में कम्युनिज्म आ गया था और सोवियत चाइना को सपोर्ट कर रहा था। चियांग काइशेक, एक तरफ चियांग काइशेक थे, एक तरफ थे आपके कम्युनिस्ट पार्टी। तो सोवियत का सपोर्ट कम्युनिस्टों को ज्यादा था, चियांग काइशेक को भी था। चियांग काइशेक को पता था कि अगर मैं कम्युनिस्टों के ऊपर हमला करूंगा तो सोवियत मुझसे नाराज हो जाएगा और सोवियत के सपोर्ट के बिना हम चाइना को यूनिफाई कर ही नहीं सकते।
तो सोवियत का यूनिफिकेशन जरूरी है। लेकिन चियांग काइशेक को पता था कि एक बार चाइना मेरे पास आ गया ना, फिर कम्युनिस्टों को मैं साइड में लगा दूंगा, फिर सोवियत की हमको कोई जरूरत ही नहीं। और यही हुआ 1927 में, 1927, 1926 और 27 नॉर्दर्न एक्सपेडिशन 1926 में शुरू हो गई। नॉर्दर्न एक्सपेडिशन क्या, सन यात-सेन ने क्या बोला था, चाइना को यूनिफाई करो, नहीं हो पाया। चाइना बटा हुआ था ना वॉरलॉर्ड्स के बीच में, मैंने अभी आपको बताया। चियांग काइशेक ने सन यात-सेन का जो सपना था कि चाइना को यूनिफाई करो, वो शुरू कर दिया। एक साइड से शुरू हुए और ऊपर ही चल, जाते गए। साउथ से इनकी सरकार चलती थी, आर्मी इनकी बढ़िया हो गई थी। Zhou Enlai ने आर्मी को अच्छे से मेंटेन किया था, बढ़िया बढ़िया ये सोल्जर्स दे रहे थे। तो चियांग काइशेक ने साउथ से शुरू किया एक्सपेडिशन और एक एक लीडर को हराते हुए नॉर्थ तक गए, जिसको नॉर्दर्न एक्सपेडिशन बोला जाता है। चियांग काइशेक 1927 आते आते पूरा चाइना चियांग काइशेक के हाथ में। यही चियांग काइशेक चाहते थे, चियांग काइशेक ये चाहते थे। अब चियांग काइशेक ने बोला एक मेरा मोटिव पूरा हो गया, दूसरा मोटिव, मुझे सोवियत की जरूरत नहीं, कम्युनिस्टों को मारेंगे अब। तो दोस्तों तीन अपराइजिंग हुई, कम्युनिस्टों के ऊपर हमला हुआ बाकायदा और परजेस हुई। यहां कम्युनिस्ट लीडर्स को पकड़ पकड़ के मारा चियांग काइशेक ने, जिसको शंघाई मसाकर के नाम से भी जाना जाता है। अप्रैल 1927, 12 अप्रैल 1927, जिसमें मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है, आप देखिएगा, ठीक है। ग्रीन गैंग जो चियांग काइशेक की एक गुंडों की सेना थी, वो क्या करती थी, कम्युनिस्टों को ढूंढती थी और खत्म कर देती थी, उनके गले काट देती थी, समझ रहे हैं। तो अब यहां पे कम्युनिस्टों को यहां पे पर्ज करना शुरू किया। अब Zhou Enlai भी मेंबर थे, तो Zhou Enlai को भी खतरा, तो Zhou Enlai अंडरग्राउंड हो गए, ठीक है। Zhou Enlai को पता था, यहां तक कि यह भी बोला जाता है कि चियांग काइशेक ने Zhou Enlai, क्योंकि बहुत बड़े मेंबर थे उस समय, बहुत बड़ा नाम था, तो Zhou Enlai और दिमाग, देखिए कम्युनिस्ट का जो दिमाग था, कम्युनिस्ट पार्टी का दिमाग Zhou Enlai था। देखिए माओ जेडोंग और Zhou Enlai की ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, जय और वीरू वाली दोस्ती थी, ठीक है। तो जो पूरी डिप्लोमेसी थी, Zhou Enlai ने इतना ज्यादा पढ़ा, पढ़ लिया था, पढ़ा लिखा इंसान था कि जो कम्युनिस्ट पार्टी का दिमाग था ना, वो Zhou Enlai था, ठीक है। माओ जेडोंग तो एक रेवोल्यूशनरी थे, क्रांतिकारी थे, उनको क्रांति के सिवा और कुछ नहीं आता था। इकोनॉमी के मोर्चे पे पूरी तरीके से फेल हो गए थे माओ जेडोंग, ठीक है, चालाक बहुत थे, लेकिन Zhou Enlai को सब कुछ पता था, ठीक है। अभी हम इसकी बात करेंगे जब हम डिप्लोमेसी पे आएंगे। तो Zhou Enlai के ऐसा बोला जाता है, चियांग काइशेक ने Zhou Enlai के सर पे इनाम रख दिया था कि इसको जिंदा या मुर्दा पकड़ के लेके आओ और इनाम ले जाओ। तो Zhou Enlai फिर अंडरग्राउंड हो गए और उसके बाद फिर इन्होंने चाइना के बाहर से ही दोबारा ये यूरोप गए, ठीक है, और चाइना के बाहर से ही इन्होंने कोशिश की कि चाइना को, मतलब कम्युनिस्टों को एक सेफ पैसेज दिया जाए ताकि कम्युनिस्टों को मारा ना जा सके। मॉस्को में बाकायदा नेशनल पार्टी कांग्रेस हुई जून जुलाई 1928 में, जो कि Zhou Enlai ने अटेंड की। Zhou Enlai main spokes person थे और उसके बाद इनको डायरेक्टर ऑफ सेंट्रल कमेटी भी चुना गया।
उन्नीस सौ उनतीस में ये फाइनली वापस आए और उसके बाद आपको पता ही है सिविल वॉर शुरू हो गया नेशनलिस्ट और कम्युनिस्ट के बीच में। फिर ये बाकायदा पूरा लॉन्ग मार्च, ये सब कुछ मैंने कवर किया है, ठीक है। और इसी दौरान दोस्तों आपको बता दूं कि Zhou Enlai जो है, जहां पे भी कम्युनिस्ट पार्टी को रिप्रेजेंट करना पड़ता था, जाओ, Zhou Enlai चीफ रिप्रेजेंटेटिव होते थे, मतलब सेकंड इन कमांड थे Zhou Enlai एक तरीके से। 1937 आता है, सिविल वॉर को रोक दिया जाता है। क्यों? क्योंकि जापान ने अटैक कर दिया। रेप्स ऑफ नैनकिंग पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर है। चाइना पे मैंने, मैंने बताया ना, बहुत सारे लेक्चर्स लिए मैंने, पूरा इतिहास कवर किया है, तो वो आप देख लीजिएगा। 1937 में जापान ने अटैक किया चाइना पे, तो क्या हुआ, नैनकिंग जैसे ही टूटा, जापान ने चाइना को इन्वेड कर दिया। चीजों को कंट्रोल में करने के लिए कम्युनिस्ट और केएमटी साथ में आ गए, दोनों लोग साथ में आ गए, दोनों पार्टी साथ में आ गई। Zhou Enlai को इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन दी गई। Zhou Enlai को यहां पे चीफ रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया, जो केएमटी और सीसीपी का, कम्युनिस्ट पार्टी का एग्रीमेंट हुआ, और बाकायदा इन्होंने ऑफिसेस बनाए ताकि जापान को हराया जा सके वर्ल्ड वॉर टू में और जापान पर अटैक किया जा सके। और उसके बाद नेशनलिस्ट गवर्नमेंट, जब, जब ये नेशनलिस्ट गवर्नमेंट दोस्तों ये केएमटी है, समझ रहे हैं, कुओमिंटांग पार्टी चियांग काइशेक की, ठीक है। तो नेशनलिस्ट गवर्नमेंट ने बाकायदा इनको डेप्यूटी डायरेक्टर बनाया पॉलिटिकल डिपार्टमेंट का और मिलिट्री कमेटी का। और उस समय Zhou Enlai ने खूब ज्यादा खूब पैसे जुटाए, बिजनेसमैन को ये साथ में लेके आए, इंटेलेक्चुअल्स को साथ में लेके आए, समझ रहे हैं। लेकिन धीमे धीमे जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा, Zhou Enlai और चियांग काइशेक यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी और चियांग काइशेक के बीच में जो रिश्ते थे वो खराब होते गए। वर्ल्ड वॉर टू खत्म होता है दोस्तों। वर्ल्ड वॉर टू जैसे ही खत्म हुआ, तुरंत दोबारा से सिविल वॉर शुरू हो गया। किसके बीच में? ताकत किसके पास रहेगी, सरकार किसके पास रहेगी? Zhou Enlai उसमें बहुत ही आगे रहते थे। मैंने बताया ना, माओ जेडोंग और Zhou Enlai दोनों, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे। Zhou Enlai के कॉन्टैक्ट्स बहुत बढ़िया थे, तो Zhou Enlai को, Zhou Enlai ने माओ जेडोंग को बड़े-बड़े लोगों से इंट्रोड्यूस कराया, बड़े-बड़े सेलिब्रिटी से इंट्रोड्यूस कराया। उन्नीस सौ तिरालीस में माओ जेडोंग चेयरमैन बन गए कम्युनिस्ट पार्टी के। उन्नीस सौ छियालीस में जाओ को one of the eight leaders बनाया गया, जो कि अगर फ्यूचर कोलिशन गवर्नमेंट बनेगी तो Zhou Enlai को बहुत बड़ी पोजीशन दी जाएगी, समझ रहे हैं। तो ये चीज हुई सब कुछ। अब उसके बाद दोस्तों 1945 से लेकर 49 ये सब मैंने कवर किया है, तो इसकी इस, ज्यादा डीप नहीं जाऊंगा मैं, सारे लेक्चर्स अवेलेबल है दोस्तों। चियांग काइशेक की बायोग्राफी, व्हाइट टेरर की, व्हाइट टेरर मैंने पूरा एक लेक्चर लिया है कि चियांग काइशेक का क्या हुआ, ठीक है, वो बताया मैंने, वो सब लेक्चर लिया है। तो 1949 में अल्टीमेटली हम देखते हैं कि सोवियत की हेल्प से कम्युनिस्ट जीत गए।
और अक्टूबर आते आते 1949 अक्टूबर आते आते बीजिंग से लाल झंडा फहरा दिया। ये मेरा बहुत ही फेवरेट सेंटेंस है एक्चुअली, ठीक है। लाल झंडा फहरा दिया। झंडा फहराना बड़ा मुझे कहते हैं ना कि वो नेशनलिस्ट भावना मेरे अंदर जग जाती है। तो यहां पे हम देखते हैं कि माओ जेडोंग ने लाल झंडा फहरा दिया 1949 में, और अल्टीमेटली पावर किसके पास आ गई? माओ जेडोंग। चियांग काइशेक, देखिए पूरा कंट्रोल किसके पास था? चियांग काइशेक के पास। लेकिन 1949 ने किसी ने भी नहीं सोचा था कि माओ जेडोंग जीतेंगे, लेकिन Zhou Enlai और माओ जेडोंग ने मिलके चियांग काइशेक को हरा दिया। और चियांग काइशेक कहां भाग गए? ताइवान। तो ताइवान से चियांग काइशेक की सरकार चल रही है, रिपब्लिक ऑफ चाइना जिसको बोला जाता है। और अभी दुनिया, चियांग काइशेक क्या बोल रहे थे कि असली चाइना तो हम हैं, हमने इतने सालों तक रूल किया, ये लोग तो नकली वाले हैं। तो रिपब्लिक चाइना, इसीलिए तो ना ताइवान और चाइना एक है, ये दोनों मानते हैं। ये पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना भी मानता है और रिपब्लिक ऑफ चाइना जिसको ताइवान बोलते हैं, दोनों मानते हैं, ठीक है। और वही पूरा इशू चलता चला आ रहा है। तो जब तक चियांग काइशेक की मृत्यु नहीं हो गई, अब अभी तक इनफैक्ट अभी तक इनकी सरकार ताइवान से ही चलती है, समझ रहे हैं। और ताइवान को रिकॉग्निशन मिला है। अभी आपने देखा कि भारत के मिनिस्टर्स ने, भारत के ऑफिशियल्स ने, जो वहां पे नई सरकार आई, ठीक है, मतलब नई सरकार क्या पुरानी सरकार थी, तो ऑनलाइन सेरेमनी को उन्होंने अटेंड किया, जिसे चाइना बहुत भड़क गया था। ताइवान को जहां पे भी रिकॉग्निशन मिलता है चाइना भड़क जाता है, क्योंकि चाइना बोलता है ना ताइवान एक ही है। अभी मैंने आपको बताया कि चियांग काइशेक तो चले गए चाइना 50 लाख लोगों को लेके, और चियांग काइशेक ने ताइवान में भी बहुत मसाकर किया। व्हाइट टेरर का मेरा वीडियो देखिएगा, ताइवान में चाहे चियांग काइशेक ने क्या किया, सबके हाथ यहां पे खून से रंगे हैं, कोई सीधा नहीं है। अब चाइना का एक दूसरा फेज शुरू होता है। माओ जेडोंग इधर सरकार संभाल रहे थे, बाकी फॉरेन मिनिस्टर बना दिया किसको? Zhou Enlai को, ठीक है। तो Zhou Enlai, सबसे पहले हम भारत, भारत और चाइना का ही देखते हैं। मुझे पता है कि आप लोग यही वेट कर रहे होंगे कि भारत की कब बात आएगी, ठीक है। देखिए यार, ऐसा है कि जब बायोग्राफी हम रिव्यू करते हैं तो इस पे हालांकि मैं अलग से लेक्चर बना दूंगा Zhou Enlai diplomacy with India, लेकिन जब मैं बायोग्राफी बताता हूं तो सब कुछ बताता हूं, ठीक है। भारत की बात करें तो भारत और चाइना हिंदी चीनी भाई भाई। भारत और चाइना इतने अच्छे दोस्त थे, कई बार विजिट हुई। जवाहरलाल नेहरू 1954 में चाइना गए, इधर 1960 में Zhou Enlai चाइना भारत आए। Zhou Enlai बड़ी बढ़िया एक कहानी है। Zhou Enlai जब भारत आए थे तो पेपर में एक फोटो छपी थी, क्योंकि 1960 की बात है, तब तक ये खबरें आने लगी थी कि चाइना भारत पर अटैक करेगा, ठीक है। तो Zhou Enlai भारत आए तो उन्होंने एक पेपर में एक फोटो देखी, कार्टून देखा, Zhou Enlai की फोटो और उनके सांप के तौर पे दर्शाया गया है। एक सांप की तरह उनकी जीभ निकली हुई है, शक्ल उनकी है और बाकायदा सांप बनाया हुआ है कार्टून में, और वो Zhou Enlai है। तो Zhou Enlai ने जब अपने आप को पेपर में देखा कि मुझे सांप दिखाया गया है, तो बहुत चिल्लाया वो कि this is the way you treat your guest, ऐसे आप ट्रीट करते हैं। तो फिर भारत ने जवाब दिया कि महाराज ये चाइना नहीं है, ये भारत है।
चाइना में प्रेस को आजादी नहीं है, भारत में प्रेस को आजादी है। तो भारत कुछ भी कर सकता है, प्रेस कुछ भी कर सकती है, ये डेमोक्रेसी है, ये कम्युनिज्म नहीं है। तो समझता हूं इन को समझ में आया, समझ गए। तो भारत के साथ अगर रिलेशन देखें, इस पे मैं बाद में आऊंगा कोरियन वॉर पे, पहले भारत के साथ ही आपको रिलेशन समझा देता हूं। तो भारत ने तो इनफैक्ट जब चाइना ने, देखिए तिब्बत जो है, ठीक है, तिब्बत अगर आप एंशिएंट हिस्ट्री देखें तो तिब्बत पे चाइना का ही, इनके किंगडम्स का ही कब्जा रहा है, लेकिन बाद में तिब्बत ने बिल्कुल आजादी ले ली। और तिब्बत हमेशा से चाइना ये मानता है कि तिब्बत हमारा है। तो यहां तक कि जब तिब्बत पे कब्जा किया 1950 में, एग्रेसिवली तिब्बत पे कब्जा किया, माओ जेडोंग को बहुत बेइज्जती की थी यहां पे, ठीक है, दलाई लामा की जो सेरेमनी हुई थी, तो जब तिब्बत पे कब्जा हुआ तब भी भारत ने कुछ नहीं बोला। चाइना ने बोला हमारा इंटरनल मैटर है, तब भी भारत ने आवाज नहीं उठाई। और उसके बाद जब हद तो तब होगी जब बेचारे सीधे साधे दलाई लामा 1960 आते आते जब चाइना ने एग्रेसिवली तिब्बत में नरसंहार, तिब्बत में बहुत कैंपेन चलाई, जो भी दलाई लामा के साथ था उन सबको मारा, तो दलाई लामा फिर भा, भा, भारत आए भाग के, ठीक है, लाखों लाखों फॉलोअर्स के साथ कि हमको बचाइए वरना प्रॉब्लम हो जाएगी। तो फिर भारत ने शरण दी, और यही एक बहुत मतलब एक कहते हैं ना कि यही एक लास्ट चीज थी, चाइना बिल्कुल नहीं चाहता था। प्लस चाइना ने रोड बना ली, और ऊपर से पंचशील एग्रीमेंट जो हमने साइन किया था, चलिए मुझे डेट बताइए पंचशील एग्रीमेंट कब साइन किया था? वो तो भारत और चाइना का बिल्कुल पीसफुल एग्रीमेंट था। हमने चाइना के यूनाइटेड नेशंस की सीट भी छोड़ दी। अब ये डिबेटेबल है दोस्तों, याद रखिएगा, इसके बहुत सारे काउंटर आर्ग्यूमेंट्स हैं। बहुत लोग ये समझते हैं हमको नहीं छोड़नी चाहिए था यूनाइटेड नेशंस की सीट, लेकिन दोस्तों जिस कंडीशन पे हमको यूनाइटेड नेशंस की, मैं किताब पढ़ रहा था, जिस कंडीशन पे यूनाइटेड नेशन की सीट ऑफर की जा रही थी ना, वो कंडीशन बहुत अच्छी नहीं होती भारत के लिए, समझ रहे हैं। अगर उस समय शायद भारत ने अगर एक्सेप्ट कर ली होती, वैसे मेरे हिसाब से तो कर लेनी चाहिए थी, बात की बाद में देखी जाती, लेकिन इसका काउंटर आर्ग्यूमेंट ये होता है तो भारत, हो सकता है भारत में भी अमेरिका के बेस होते जैसे और देशों में है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसा है कि हमने तो चाइना के लिए यूनाइटेड नेशंस की परमानेंट सीट छोड़ दी, और आज चाइना सबसे बड़ा रोड़ा बना हुआ है। भारत परमानेंट मेंबर हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, बाकी चार मेंबर्स तो बैठे हुए हैं, वो तो चाहिए ना कि भारत आ जाए, लेकिन हमेशा चाइना वीटो कर देता है। चाइना ही चाइना ही तो भारत को अगर यूनाइटेड नेशंस का आपने मेंबर नहीं बनाया तो ये तो यूनाइटेड नेशंस पे लालत है। भारत यूनाइटेड नेशंस का one of the founding member है, और भारत का इतिहास शानदार इतिहास रहा है। अगर दुनिया में सबसे बेहतरीन किसी का इतिहास रहा है तो भारत का है, ठीक है ना। एक समय पे हम पूरा वन थर्ड ऑफ जीडीपी, हालांकि उस समय जीडीपी का कंसेप्ट नहीं आया था, हम पूरा कंट्रोल करते थे, और भारत बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, लेकिन उसके बावजूद हमको परमानेंट मेंबर नहीं बनाया जा रहा है, ठीक है, चाइना की वजह से, क्योंकि चाइना बार बार वीटो कर देता है। तो जिस, जिस चाइना को हमने एडवोकेट किया यूनाइटेड नेशंस के परमानेंट मेंबर के लिए, आज वही वीटो कर रहा है, ठीक है, वो भी एक अलग टॉपिक है।
तो अब हम ये देखते हैं कि जो डिप्लोमेसी थी भारत और चाइना, बहुत बढ़िया। शुरू में तो बहुत ज्यादा भरोसा था कि चाइना हम पे कभी अटैक कर ही नहीं सकता। भाई कम्युनिस्ट, कम्युनिज्म भी तो सोशलिज्म से ही निकला है और भारत एक सोशलिस्ट इकोनॉमी था तब तक, लेकिन हमला कर दिया। और ये इतना बड़ा झटका था, जवाहरलाल नेहरू ने कभी नहीं सोचा था। जब इंडोनेशिया में कॉन्फ्रेंस हुई थी ना, पीछे पीछे घूम रहे थे, ठीक है, Zhou Enlai जवाहरलाल नेहरू के पीछे पीछे घूम रहे थे। जवाहरलाल नेहरू समय बहुत ताकतवर लीडर थे, पूरी दुनिया में इनकी पैठ थी, थर्ड वर्ल्ड को लीड कर रहे थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, थर्ड वर्ल्ड को लीड कर रहे थे। लोगों को ऐसा लगता है कि जवाहरलाल नेहरू बहुत ही सॉफ्ट थे, बट ऑन दी कॉन्ट्रेरी जब आप किताबें पढ़ेंगे, जब आप आर्टिकल्स पढ़ेंगे तो आपको अलग ही चीज सामने आएगी। जवाहरलाल नेहरू तो काफी एग्रेसिव थे एक्चुअली, और थर्ड वर्ल्ड, अ, को लीड कर रहे थे, तो Zhou Enlai तो पीछे पीछे घूमता था नेहरू जी के, ठीक है, लेकिन नेहरू जी इसको समझ ही नहीं पाए कि कितना बड़ा ये चाल चलने वाला है, समझ रहे हैं। नेहरू जी सबसे इंट्रोड्यूस करा रहे थे Zhou Enlai को, और नेहरू जी के लिए सबसे बड़ी दिक्कत यह थी दोस्तों, 1962 में जब हम चाइना से युद्ध हारे, किसी भी जिससे जवाहरलाल नेहरू की, जिन जिनसे जवाहरलाल नेहरू की दोस्ती थी, जो थर्ड वर्ल्ड क्रिएट किया था, किसी ने कुछ नहीं बोला, ना इजिप्ट कुछ बोला, ना इंडोनेशिया कुछ बोला, कोई भी कुछ नहीं बोला, सब शांत हो गए। बहुत बड़ा झटका था, चाइना से ज्यादा तो यह बड़ा झटका था। नेहरू जी को लगा था कि हम चाइना से युद्ध भले ही लड़ेंगे, लेकिन यहां पे इंडोनेशिया हो गया, इजिप्ट हो गया, इधर, अ, जो टीटो हो गए, ये सब हमारे साथ खड़े होंगे। लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं, कोई भी भारत के साथ खड़ा ही नहीं था। और अमेरिका से तो आपको पता ही उस समय क्या हो रहा था, अमेरिका पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा था, ठीक है, सोवियत भारत के साथ था। तो ये बहुत बड़ा, इसीलिए ये बोला जाता है कि 1964 में ये अकस्मात मृत्यु थी नेहरू जी की, ठीक है। तो ये भारत के साथ रिलेशन थे, जबरदस्त धोखा मिला, और यही Zhou Enlai की बदौलत। इस पे एक अलग लेक्चर भी बन सकता है, मैं कोशिश करूंगा कि मैं अलग लेक्चर ले आऊं इस पे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जाओ की जो डिप्लोमेसी थी अमेरिका से तो बिल्कुल इसकी बनी नहीं, और स्टालिन के जाने के बाद निकिता क्रुश्चेव आए, उनसे भी इनकी बहुत, कोई बहुत ज्यादा, अ, बनी नहीं, ठीक है। अगर निकिता क्रुश्चेव की बात करें, वो चाइना को बहुत बड़ा नहीं मानते थे, और माओ निकिता क्रुश्चेव को बहुत बड़ा नहीं मानते थे। इनफैक्ट एक मीटिंग में दोनों में बड़ी गर्मा गर्मी हो गई थी, ठीक है। निकिता क्रुश्चेव की सोवियत का भी पूरा इतिहास मैंने कवर किया, उनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, आप देखिएगा, समझ गए। तो अब हम ये देखते हैं कि इधर कोरियन वॉर भी हो गया था 1950 से लेकर 53 तक। चाइना जो है वो नॉर्थ कोरिया को सपोर्ट कर रहा था, आज वही किम जोंग उन वाला कोरिया, इसीलिए वहां पे आप देखते हैं पूरी डिक्टेटरशिप है। और अमेरिका जो है वो साउथ कोरिया को, अ, सपोर्ट कर रहा था, कुछ भी कहिए, लेकिन डेमोक्रेसी सबसे अच्छी चीज है। तो साउथ कोरिया में आप देखेंगे कैपिटलिज्म है, वहां पे डेमोक्रेसी है, ठीक है। लेकिन अभी एक मूवी आई थी दोस्तों पैरासाइट, वो आप मूवी देखिएगा, कमाल की। साउथ कोरिया भले ही आपको बाहर से कितना अच्छा लगे, लेकिन अंदर की सोसाइटी कितनी खोखली है उस मूवी में दिखाया गया है, पैरासाइट, उसको ऑस्कर भी मिला था, आप जरूर देखिएगा, ठीक है।
तो नॉर्थ कोरिया वॉर में भी, ये जो कोरियन वॉर था, इसमें भी Zhou Enlai का मतलब जो Zhou Enlai के डिसीजन थे उसने चीजों को और ज्यादा वर्स कर दिया, ठीक है। उसके बाद इसने कुछ इंपॉर्टेंट समिट भी अटेंड की, ठीक है। अगर इंपॉर्टेंट समिट की बात करें तो इसमें स्विट्जरलैंड में जिनेवा कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया, जिसमें बेसिकली जो उस समय फ्रैंको वियतनामीज वॉर चल रहा था, मतलब इंडो चाइना, ये जो आज का वियतनाम, लाओस, कंबोडिया, यहाँ पे पहले फ्रांस का कब्जा था, ठीक है। तो इसको आप फ्रांस से आजादी दो और लाओस अलग हो, कंबोडिया अलग हो, वियतनाम अलग हो, और Vietnam, north Vietnam, south Vietnam अलग हो। और यहां पे ये बोला गया नॉर्थ वियतनाम, साउथ वियतनाम दोनों से कि अपनी गोरिल्ला वॉर टैक्टिक्स को हटा दो। ये Zhou Enlai बाकायदा ये एग्रीमेंट साइन करके है, ठीक है। तो ये भी इन्होंने चीज की एक तरीके से। डिप्लोमेसी के एक्सपर्ट थे Zhou Enlai, 1958 तक फॉरेन मिनिस्टर है, ये आपको पता ही है। फिर उसके बाद बांडुंग कॉन्फ्रेंस जिसका मैं जिक्र कर रहा था, ठीक है, एशिया अफ्रीका यूनिटी को बढ़ाया जाए। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ कि कल्चरल रेवोल्यूशन शुरू हो गया चाइना में। सब कुछ होने के बाद माओ जेडोंग को इधर भारत से चाइना युद्ध लड़ रहा था और चाइना में लोग मर रहे थे, क्योंकि Zhou Enlai great leap forward, great leap forward जिसमें Zhou Enlai भी इन्वॉल्व था, ये जो पॉलिसी थी कि चाइना को रिफॉर्म कर देंगे, इकोनॉमिक रेवोल्यूशन ले आएंगे, ये बिल्कुल बेकार साबित हुई। इसमें लोग बर्बाद हो गए और लाखों लोगों की जानें गई, अकाल पड़ा यहां पे चाइना पे, आप समझ रहे हैं। तो जब ऐसा हुआ तो हम देखते हैं कि कल्चरल रेवोल्यूशन शुरू हो गया, क्योंकि माओ जेडोंग को हटा दिया गया पार्टी से और माओ जेडोंग ने स्कूली बच्चों की सेना खड़ी कर दी। वो बताने लगे कि मुझे पार्टी से हटाया गया और जो नए पार्टी मेंबर्स हैं ये देश के जो इतना बड़ा कल्चर है, इतना पुराना जो सभ्यता है, उसको नुकसान पहुंचाने आए। तो कल्चरल रेवोल्यूशन शुरू हो गया जिसमें Zhou Enlai लगभग लगभग निपट ही गए थे, इनको भी भगा भगा के मारा गया था, समझ रहे हैं। बल्कि प्रीमियर थे ये चाइना के, उसके बावजूद इनके ऊपर हमले हुए। हेनरी किसिंगर की बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, आप देखिएगा, और Zhou Enlai, ये दोनों मिले। और फिर हम देखते हैं चाइना से बहुत अच्छे रिलेशन थे नहीं, लेकिन अल्टीमेटली माओ जेडोंग और रिचर्ड निक्सन की मुलाकात हुई, तो उसमें Zhou Enlai को बहुत इसमें काफी महत्व दिया जाता है। 1974 मैंने बोला था, आई एम सॉरी, 1976 में Zhou Enlai का देहांत हुआ, ठीक है, कैंसर से इनकी मृत्यु हुई थी। तो ये Zhou Enlai की कहानी थी। आई होप आपको पसंद आई होगी। साथ ही साथ मैंने थोड़ा आपको 360 डिग्री ओवरव्यू देने की भी कोशिश की है कि क्या चल रहा था। जब भी आप कोई भी लेक्चर सुने, कुछ भी पढ़ें, तो आप हमेशा कंपेयर करते रहिए कि एक तरफ तो कहानी चल रही है, दूसरी साइड हो क्या रहा है, तब आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री।